दोस्ता बर्टपेस थीम कस्टमाइच से रिलेटेट फिर से एक नए वीडियो लेकर आए जिसमें आज हम भात करने वाले 22 बर्टपेस थीम के बारे में इस थीम को हम कैसे करें इसके अंदर कौन-कौन से फंक्शन पीचर मिलते हैं इससे संबंदी सारी सेटिंग को हम पढ़ इसका दूस्तों आप देख रहे हैं बेसिक कम्प्यूटर दी तो सबसे पहले हम इस थीम को स्ट्रॉल करते हैं अपनी वर्टपेस साइट के इसके लिए वर्टपेस की डैजबूट में लॉग इन होने के बाद लेफ साइट में बर्टपेस फंक्शन फीचर मिलेंगे एन रहे हैं पर आपको सेज्ज करना है 2022 एन यहां पर यह पर यह थीम आ चाहिए तो यह थीम को पर है पाइले से घ्ल किया है हमें करते हैं अब इस भी deserves क्यानेस थे तो यहां पर हम इस थीम के अंदर जाएंगे तो दीखिए दूस्तों डालो इसके तीन लाग से भी ज्यादा है मतलब इस थीम को तीन लाग से भी ज्यादा वेब्साइट ग्लॉग में यूज किया गया है तो फीर है अगर यतने डावलोड रहें तो कुछ नो कुछ अच्छा होगा इस थीम के अंदर तभी लोग ट्रस्ट कर रहा है ठीक है तो यहां पर इसका लाश्ट अब्डेट जुलाई सूला दुएच्छोब इसका आया है ठीक है तो हम जाएंगे बैक और इसे एक्टिव कर लेंगे अपने वर्टपेस साइट के अंदर एन यहां पर हम कस्ट आते हैं जैसे कि अदर आप कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर पहले पढ़ते हैं नेविगेशन यह आपके तो इस पर किलिक करेंगे नेविगेशन बन नेविगेशन टू आपने जो बनाए होंगे हम इस पर किलिक करेंगे नेविगेशन बन है यह एन बैक जाएंगे नेवि इसको सेको करें घुक करने को आपको नेविगेशन है ब्लोक हम यहां पर इस तरह ही सकते इसको हाना एपी यह जो टाइडला रहा रहा है है एप रह छो सकते हैं आप कर सकतेkt ऴृट करेंगे देश्ट करूंच आप तो जो भी आप करना चाहिए कर सकते हैं तो मैं यहां पर Tech & Computer लिखना चाहता हूं ब्लोग यहां से रिमॉब करना चाहता हूं ठीक है अब बात आती है title के color की color आपको change करना है तो वो कैसे करेंगे तो यहाँ पर दिया गया color का option यह है तो text के color आपको बदलना है तो आप यहाँ से बदल सकते हैं आपको गर background color रखना इसका तो वो भी रख सकते है background color and क्या रखना है मुझे रखना black यह black हो जाएगा ठीक तो हम practice कर रहा है यह theme को पढ़ रहा है in function feature पढ़ रहा है तो जो color पसंद आया वो कर सकते हैं काफी यहाँ पर अच्छे color है तो जो आपको लगे वो अपने सकते है घ्रेडिया गया है डीक है gradient color यह यूज कर सकते हैं कि देखे यह आपको लगे ठीक है तो मैं यहाँ आप आप टेक्स कलर में वाइट कर देता हूं ठीक है तो प्रैक्टिक से दर पर हमने यह ले लिए एनिहां पर बात यह लिंक कलर की तो सिंपल से क्लिक करेंगे एनिहां पर लिंक कलर आप कर सकते हैं चैंज यहां पर फिल यह है कलर इंगे आपकी लिंक कलर देखिए जो आपको यूज करना है लिंक कलर वह आप यहां से कर सकते हैं तो मैं इसको लिंक कलर को चैंज कर देता हूं ठीक है यह कर देता हूं इस पर क्लिक करेंगे तो आप डार्क लाइट भी कर सकते हैं चुलिए हम बिलू रखते हैं ब सब्सक्राइब पर नहीं है आप बनाई अगर आप बनाएगे तो हैं पर यहां पर इलिद्ट क्निय अगर्रोय करेंगे लिदर क्रेंगे अगर आप यहां पर नेविग्शन हमारा किल्यर रोच चुका है अब यहां पर रिख्जाइंगे हैं compliance और करेंगे तो आप style change कर सकते हैं यह लए सकते हैं तो काफी सारे style के अंदर हाना जो आपको सही लगे ठीक लगे वह यहांसे चेंज कर सकते हैं इस तरह लेगे सकते हैं यहां पराइड मोर का function आनी लगे इस पर क्लिक करेंगे जाफ फूल आया content देगी करेंगे न यहां पर जो आपको श्टाइल देनी है आप यहां से ले सकते हैं एडेट के करेंगे अब यह इस ThTile बना वुआ है एंट यहां पर जो हो भी चेंज करना है वो भी आप चैंज कर सकते हैं जैसे की आप इस पर जाएंगे पट 엄 ःऍवरबर करेंगे तो फॉंट आपको कितना चाहिए यहां पर आप कर सकते हैं एक्सल हो गया जो तो यहां पर हम मीडियम कर देते हैं यहां पर हम आपेरेंस में जाएंगे तो यहां पर जो भी आपको फॉंट करना है बोल करना है इतालिक मीडियम करना है जो फॉंट का बेट होता है वो आप यहां से कर सकते हैं ठीक है फॉंट के लाइन हाइड यहां से त्या करेंगे आप कितने आप को करने हैं लेटर स्पेसिंग वगएरा एन यहां पर लेटर केज जैसे कि अपर केची यह लोर केची के देखिए यह पर यह पूरे थीम पर काम करेंगा इसका भी से ध्यान रखिए जैसे कि मैं सब चारा चारे हों कैपिटल होगा सभी कंटेंट तो इस पर किलिक क करना कर सकते हैं तो मैं इसको यहां पर इस तरह रहने देता हूं ठीक है डिफूल्ट टेट एन यहां पर बैक जाएंगे एन यहां पर बात और यह लिंक की तो लिंक आपको फॉन साइज बगए चैन्ज करना है जहां लिंक बन हुए वह आप कर सकते स्पेस क्लिक करेंगे लिंक का टाइफ इगरापी यहां पर पर क्या सट चाहिए लिंक कितना साइज चाहिए तो आप यहां सथ्या किची एकसर चाहिए रस यह इस लिंक करकर गबाधी कोई कंटेंट पर दिक्क्त नहीं देगा लिंक quirky यहां के की लींक पर यहां से ह Keanu पर ने रखना आप यहां See आप यहां से टेकर सकते हैं तो पर लिंक को कर को कर सकते हैं किiche कीर तरह करके लिंक कर सकते हैं कि मोश्य हुआ अलिए आपका आए Like heading बनाई है उस पर ही काम करेगा तो यहां पर एच बनाई है तो यहां पर जैसे कि आपने एच बनाई है तो एच बन की आपको heading का size कैसा चाहिए यहां पर डिसाइड करेंगे small जी capital चाहिए हना तो जहां आपने heading heading यूज की होगी h12 h3 h4 h5 h6 वहां यह काम करेगा function तो मैंने अभी heading यूज नहीं की यह defaulted इसकी heading है जो पोस्ट की होती है ठीक है तो इस पर काम करेगा ठीक तो यहां पर पर caption है तो आपने जो caption बनाए उसकी type फिगराफी फिर अब buttons अगर आपने button दियाए किए उस पर इक काम करेगा तो buttons आपने बनाए हैं तो वह काम करेगा तो यह हमने buttons create नहीं की है ठीक है यह पर button क्रेट करेंगो उस पर इक काम करेगा चली यह ले लेता हूं button यहां पर नीचे आते हैं इस पर click करेंगे प्लस पर क्या चाहिए मैं button चाहिए तो यह बटन पर काम करेगा यह ले लिए हमने button ठीक है and button में कर दो आ है test कि अब देखीए इसका from वगएरा सायज जो बटन का होता है उस पर काम करेगा देखिए जैसे कि हम कर दिते इसका के तो अपने जाना बटन मनाई उसकी टाइफ अप्र चेंज करने शीब order Springs एनंडर वाफ बने से डाली इंड यहां पर आपर के लोवर केज फॉन का वेट तो आप यहां से कर सकते हैं यहां पर बोल डिटालिक नहीं है यहां पर आपर के लोवर केज आपको मिल जाएंगे और यहां पर फॉन का बीड मिल जाएंगे फॉन का साइज आप जो करना चाहें आप यहां से त्या कर सकते हैं च टेक्स किलार देसक्ति जिसे कि ओल रहे है कि ऊच्छ और कलर देना चाहिए तो यहां पर लिंक भी navy लिए टेक्स में भी सीसाप द्यहां करें मैं ग्रेस के लिए लिता हूं ठीक है बैक्गराउंद कलर soul or आप यहां से background color change कर सकते है 22 theme का यह देखिए अगर आपको लगे gradient color भी बना सकते हैं जो आपको सही लगे वह आप gradient color बना सकते हैं तो मैं gradient color ले लेता हूँ अब लिंक color की बात आती है लगे कि मुझे लिंक color चेंज करें लिंक तो कुछ अलगी रखना है तो आप लिंक color रखना चाहिए वह आप रख सकते हैं यहां बटन पर काम करेगा यह heading बटन आपने बनाए यह उनके color चेंज करेगा चलिए बैक आते हैं अब शेड़ फेक्ट तो सिंपल से स्पड़ करेंगे तो जो भी आपको सेड़ फेक्ट देना है यहां से देशिए यह ले आउट ले आउट बात आती है ले आउट का जो content है यह साइज यह पेडिंग यहां से चेंज कर सकते हैं यह layout है पूरा तो इसका content आपको कितना रख यहां पर रख सकते हैं यहां से कर सकते हैं तो इसको थोड़ा सभी कर देते हैं ठीक है तो यहां पर साइज दिए एंड बैक्ग्राउंड अगर आपको लगे कि मुझे बैक्ग्राउंड इमेंड डालना है यहां पर content में या कैसा थीम में तो यह option दिये गया है आप video library से ड दाल देते हैं default इसको ले लेते हैं देखिए यह बैक्ग्राउंड इमेंड डाल चुकी है और अगर आपको लेटर कंप्यूटर से डालना है तो यह है अप्लोड को option यहां से भी आप डाल सकते हैं जो भी आप पास image जैसा है चलिए ले लेते हैं यह देखिए यहां पर बै डिलाइबर में जाएंगे कोई यहां पर इसको ले लेते हैं ठीक है यह भी content दब रहा है फिर भी मैं आपको पढ़ा जीता हूं जैसे कि टॉप लेप्ट में आपको कितना चाहिए यहां से जीरो कर सकते हैं आपको जितना आपको area में चाहिए रख सकते है ठीक है and certain कर सकते हैं cover कर सकते हैं ठीक है cover हो चुकी है तो जो आपको background इमें चाहिए वैसा आप यहां रख सकते हैं यह देखिए ठीक है यहां बेक जाएंगे तो हमारे सारी function के लिए रहो चुके हैं इस theme के अंदर जैसे कि हैंपर टाइप यहां पर टाइप यह आपको चैन्ज करना है चैन देखते हैं तो style हमारा complete हो गया navigation style में डाल लिए pages तो जैसे कि pages को आपको यहां पर यूज करना है कुछ चैन्ज चीजा डालने है pages में वह आप यहां से कर सकते हैं जैसे कि यहां पर publish, schedule, draft, pending, private, trace जैसे कि दोस्तों यहां पर आप इस पर क्लिक करेंगे यहां पर हम ले ले इस पर edit पर क्लिक करेंगे तो डाड यहां से pages में चीज़े जोड सकते हैं अब आउट पीज बनाया गया आपने चीज अठानी about page से add करनी वह आप यहां से कर सकते हैं कुछ चीज अठानी तो आप अठा सकते हैं इस पर इस पर इस पर क्लिक करेंगे यह आपके पास 3. delete पर ट्राइफ और आपी कलर्स बेक्ग्राउंड कलर टाइटल हेडिंग बटन यह ना तो आसर करते हैं वीडियो काफी हेल्फ फुल लगा दूस्तों इस तरह की हेल्फ बुडिक लिए महारे चल्प बना रही है धन्यवाद